ये हमने एक ऐसी किट बनाई है जो एज ए प्रोटोटाइप वर्क करेगी और इसमें जो आउटपुट पे हमने इसमें एक डीसी बल्ब लगा रखा है, वो अलग अलग स्पीड पे ब्लिंक कर सकती है। यानी इसको हम एज ए Dancing Light भी यूज़ कर सकते हैं कहीं भी, और इसके अलावा लाइटनिंग सिस्टम में कहीं भी इसका यूज़ कर सकते हैं या फिर इंडिकेटर की तरह इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके लिए यहाँ पे हमने स्विच लगा रखा है ट्रिगर करने के लिए, जिसके थ्रू हम अलग अलग फ्रिक्वेंसी पे इसको ट्रिगर कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इसको हमने प्रेस किया तो ये अभी मैक्सिमम स्पीड से इंडिकेट कर रहा है। ये आप देख सकते हैं इसकी स्पीड धीरे धीरे कम होती जा रही है। यानी इस स्विच के थ्रू हम इसको अलग अलग स्पीड पे ऑपरेट करा सकते हैं। अब हम देखते हैं इस किट को हमें कैसे बनाना है। इसको बनाने के लिए जो रिक्वायर कंपोनेंट्स हैं वो सारे आपको प्रोवाइड किए जाएंगे और साथ में एक पीसीबी बोर्ड भी आपको प्रोवाइड की जाएगी। और यहाँ पे हमने एक सैंपल के लिए एक कंप्लीट पीसीबी बोर्ड रखा है जिसको देख के आप इसे बना सकते हैं। इसमें जितने भी कंपोनेंट्स लगे हैं वो सारे आपको प्रोवाइड किए जाएंगे। इसके अलावा आपके पास कुछ टूल्स होने चाहिए। फॉर एग्जांपल एक मल्टीमीटर होना चाहिए, वो टेस्ट करने के लिए यूज़ करते हैं हम। कहीं भी वोल्टेज अगर टेस्ट करना हो या फिर वायर की कंटिन्यूटी हमें टेस्ट करनी हो, ट्रैक की कंटिन्यूटी, शॉर्ट सर्किट, ये सारी चीज़ें हम टेस्ट कर सकते हैं। और ये एक कटर है, कटर के थ्रू हम एक्स्ट्रा जो लेग्स होते हैं कंपोनेंट्स के वो कट कर सकते हैं, या फिर कोई भी वायर अगर कट करना है, उसको स्ट्रिप करना है तो उसके लिए कटर यूज़ कर सकते हैं। और एक स्क्रू ड्राइवर या अलाइनर कोई भी आप रख सकते हैं, इसकी ज़रूरत पड़ती है जो आईसीज होते हैं उनको रिमूव करने के लिए। और इसके अलावा एक सोल्डिंग आयरन होना चाहिए और एक सोल्डिंग वायर होना चाहिए और फ्लक्स होना चाहिए। ये सारी चीज़ें जो सोल्डिंग करने के लिए यूज़ में आती हैं वो सारी चीज़ें एक सोल्डिंग स्टेशन भी यूज़ कर सकते हैं। तो अगर सारे कंपोनेंट्स और सारे टूल्स आपके पास हैं तो फिर आप इस वीडियो के थ्रू उस अपने पूरी किट को बना सकते हैं। पहले आप एक बार पूरा वीडियो देख लेंगे, इसके बाद फिर आप स्टार्ट करेंगे बनाना। तो इसमें सबसे पहला काम हमें इसमें कंपोनेंट्स को माउंट करना होता है पीसीबी बोर्ड पे। इसके लिए आपको एक स्पेसिफिकेशन शीट दी जाएगी। उस शीट पे सारी सारे कंपोनेंट्स के टॉप लेयर यानी आउटलाइन दिए हुए हैं वो कैसे लगाने इस बोर्ड पे, और उसमें जो रिलेवेंट वैल्यूज़ हैं वो भी आपको दी गई होंगी उस शीट पे, तो वो देख के आप लगा सकते हैं। इसको लगाने के लिए ये पीसीबी बोर्ड हमें यूज़ करना है। इस पीसीबी बोर्ड के दो लेयर हैं, ये टॉप लेयर है जिधर से हमें कंपोनेंट्स को लगाने हैं और ये बॉटम लेयर है जिधर हमें सोल्डरिंग करनी है।
तो कंपोनेंट्स लगाने के लिए सबसे पहले आप शीट को अपने सामने रखेंगे और या यहाँ पे हमने एक सैंपल बोर्ड भी रखा हुआ है, इसको भी आप देख सकते हैं। इस, इसको पॉज करके आप ये पूरा कंप्लीट कर सकते हैं अपने अपने बोर्ड को। तो सबसे पहले यहाँ पे हमें जैक लगाना है। तो जैक लगाने के लिए इसको प्रॉपर डायरेक्शन में हमें यहाँ इंसर्ट कराना होगा जैक को। और दूसरी साइड से पीसीबी के दूसरी साइड से यहाँ पे ये तीनों पॉइंट्स हमें सोल्डर कर लेने होंगे। इसके बाद पावर स्विच लगाना है हमें। पावर स्विच यहाँ लगाना है, ये आप देख सकते हैं ऑन ऑफ स्विच होता है और इस स्विच को हम यहाँ पे इंसर्ट करा सकते हैं। इसके अलावा एक ब्रिज रेक्टिफायर है, ये रेक्टिफायर यहाँ लगा हुआ है। रेक्टिफायर को लगाने से पहले इसके डायरेक्शन को हमें ध्यान रखना होता है, इसकी पोलैरिटी कैसी होनी चाहिए। फॉर एग्जांपल इसका सबसे बड़ा वाला लेग पॉजिटिव होता है, यानी पॉजिटिव आउटपुट इस पिन पे मिलेगा और छोटा वाला नेगेटिव होता है। तो इसको आप इस बोर्ड पे इजीली लगा सकते हैं। इसके लिए आपको इसके डायरेक्शन को ध्यान में रखना होगा कि जो पॉजिटिव पिन है, यानी आउटपुट का जो पॉजिटिव वाला पिन है, वो किस डायरेक्शन में रहेगा। इस बोर्ड पे आप देख सकते हैं कैपेसिटर की तरफ है, तो ये बड़ा वाला लेग जो पॉजिटिव वाला है वो हमें यहाँ पे लगाना है और इसको फिर सारे पिन्स ऑटोमेटिकली सही जगह अलाइन हो जाएंगे और वो फिर इनको हम इसमें इंसर्ट करा देंगे। फिर दूसरी साइड से इसको सोल्डरिंग करके जो एक्स्ट्रा लेग होंगे उनको हम इस कटर के थ्रू कट कर देंगे। इसके बाद कैपेसिटर लगाना है। तो कैपेसिटर लगाने के लिए आपको इसकी भी पोलैरिटी को ध्यान में रखना होगा कि यहाँ आप देख सकते हैं इस कैपेसिटर में जो नेगेटिव पिन है वो ये स्ट्रिप है, तो ये अंदर की तरफ है, यानी इस बोर्ड पे आपको इस डायरेक्शन में कैपेसिटर को लगाना है। ये बड़ा वाला लेग ऊपर होगा, छोटा वाला नीचे होगा, या फिर यहाँ पे आप देख सकते हैं माइनस का सिंबल बना हुआ है, तो इसको हम यहाँ लगा देंगे। इसके बाद रेगुलेटर आईसी है, तो रेगुलेटर आईसी को ये रेगुलेटर आईसी पावर सप्लाई को रेगुलेटेड फाइव वोल्ट में कन्वर्ट कर देगी। इसके आउटपुट पे हमें smooth constant DC power supply five volt की मिलेगी। तो इस आईसी को हमें यहाँ लगा लेना है और इसका फेस इस तरफ होना चाहिए। इसके अलावा दूसरा ऑप्शन भी है इस आईसी को लगाने का कि इसके लिए एक बेस लगा लें और बेस के ऊपर फिर इस आईसी को हम इंसर्ट कराएं इसमें। तो आईसी का जो फेस है वो इस तरफ होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पे आईसी एक हमें एट पिन की आईसी लगानी है, डीआईपी आईसी। तो इस आईसी को लगाने से पहले उसका बेस लगा लेंगे हम। जो भी आईसी हमें लगानी होती है उसका बेस हम पहले लगाते हैं, यानी इस बेस को हम पहले लगा लेंगे। और बेस को लगाते समय आपको ध्यान रखना है कि इसकी जो नॉच है बेस की, ये कट बना हुआ आप देख सकते हैं यहाँ पे, ये ऊपर की तरफ होना चाहिए।
यानी इसको हमें प्रॉपरली इसी डायरेक्शन में लगाना है। और इसके ऊपर फिर हम इसको लगा के आप सोल्डिंग कर लेंगे, इसके ऊपर फिर हम आईसी को लगाएंगे। इसके अलावा इसमें दो तीन LEDs हैं, तो LEDs जब भी आप लगाएंगे तो उनके डायरेक्शन को आप ध्यान में रखेंगे कि उसका पॉजिटिव नेगेटिव पिन किस डायरेक्शन में होगा। इसमें एलईडी में आप देख सकते हैं कि ये बड़ा वाला एनोड होता है यानी पॉजिटिव, और छोटा वाला कैथोड होता है। तो एनोड को लगाते समय आप ध्यान रखेंगे कि यहाँ पे जहाँ भी हम लगा रहे हैं वो पॉजिटिव एनोड पॉजिटिव के साथ ही जुड़ेगा। तो इस इस पिन पे सबसे पहले आप लगाएंगे एलईडी, यहाँ पे जो पावर सप्लाई को इंडिकेट करेगी, इसमें नेगेटिव ऊपर की तरफ रहेगा और पॉजिटिव अंदर की तरफ, इस डायरेक्शन में हमें लगाना है। इसके अलावा ये दो LEDs यहाँ भी लगी हैं, तो इनको भी लगाते समय आप ध्यान रखेंगे कि जो ये वाली एलईडी है इसका नेगेटिव बाहर की तरफ रहेगा, यानी इस डायरेक्शन में रहेगा। और एक और एलईडी जो हमें लगानी है उसका पॉजिटिव आप देख सकते हैं इस तरफ रहेगा, यानी ये बड़ा वाला लेग इस डायरेक्शन में रहेगा। इस तरह से ये दोनों LEDs हम यहाँ लगा लेंगे। और रेजिस्टेंस आप सीरीज में LEDs के साथ कैसे भी लगा सकते हैं किसी भी डायरेक्शन में। इसके अलावा एक कैपेसिटर यहाँ लगाना है हमें टेन माइक्रोफैराड का, तो उसकी भी पोलैरिटी को हमें ध्यान में रखना होगा कि इसका जो नेगेटिव स्ट्रिप है वो नेगेटिव साइड में ही हो, यानी इस कैपेसिटर में हम देख सकते हैं नेगेटिव इस साइड में है, तो वो हमें उसी डायरेक्शन में लगाना है, यानी इसको हम इस तरह यहाँ लगा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे दो ट्रांजिस्टर्स लगाने हैं, दोनों ट्रांजिस्टर यहाँ हमें सही डायरेक्शन में लगाने होंगे। तो यहाँ एक बज स्ट्रिप हमने लगाया, राउंडेड बज स्ट्रिप, इसके ऊपर आप ट्रांजिस्टर को लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं ट्रांजिस्टर का जो फ्लैट सरफेस है वो अंदर की तरफ रहेगा इस तरह से। और यहाँ भी एक ट्रांजिस्टर हमें लगाना है और इसका भी ये फ्लैट सरफेस जो है वो अंदर की तरफ ही रहेगा, इस इस सॉरी बाहर की तरफ रहेगा, यानी दोनों का फ्लैट सरफेस आप देख सकते हैं यहाँ बाहर की तरफ ही है। ट्रांजिस्टर्स को आप डायरेक्टली भी लगा सकते हैं या फिर आप ये राउंडेड बज स्ट्रिप लगा के उसके ऊपर भी लगा सकते हो। यहाँ पे एक हमें डायोड लगाना है, डायोड की भी पोलैरिटी को हमें ध्यान में रखना होगा। इसका जो पॉजिटिव है एनोड जो है वो ये है, कैथोड पे एक स्ट्रिप बनी हुई है वो कैथोड है। तो इसमें आप देख सकते हैं पीसीबी बोर्ड में जो कैथोड है वो ऊपर की तरफ रहेगा, यानी इस डायरेक्शन में इसको हमें यहाँ लगा लेना है। इसके अलावा यहाँ पे दो बेस हैं, इन दोनों बेस पे आईसीज लगी हैं तो दोनों बेस को लगाते समय आप उनके नॉच को देखेंगे आईसी के, यानी जो आईसी का कट बना हुआ है उसको हमें सही डायरेक्शन में रखना है। नॉच का भी कट उसी डायरेक्शन में होगा और बेस का भी। तो यहाँ पे जो बेस है इसका कट आप देख सकते हैं इस तरफ है और यहाँ पे जो बेस लगा है इसका कट इस, इस तरफ है। तो बेस को हमें इस तरह से लगाना है कि जो कट है उसका यानी जो नॉच है वो प्रॉपर डायरेक्शन में हो। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि इसकी नॉच अंदर की तरफ है, यहाँ इस तरफ और यहाँ दूसरी तरफ है। तो ये हमें इस तरह से यहाँ पे लगाना होगा और इन दोनों को लगाने के बाद इनके जो कंपोनेंट्स हैं वो उस पर हम माउंट कर देंगे। और कंपोनेंट्स के जो पिंस हैं यानी जो कट हैं, जैसे आईसी का कट है तो वो इस तरफ रहेगा और इस आईसी का कट इस तरफ होगा, यानी दोनों मैच करने चाहिए बेस की और आईसी के कट। इसके अलावा इसमें कैपेसिटर एक और यहाँ पे हमें लगाना है, इसमें भी नेगेटिव आप देख सकते हैं इस, इस तरफ है और ये स्विच है, इसको आप किसी भी डायरेक्शन में लगा सकते हैं। ये एक कैपेसिटर है पॉइंट वन माइक्रोफैराड का, इसको भी किसी डायरेक्शन में लगा सकते हैं। ये रेजिस्टेंसेस आप किसी डायरेक्शन में लगा सकते हैं। ये एक रिले है, रिले को लगाते समय आप देखेंगे इसमें फाइव पिन्स होते हैं रिले के, तो उसको सही डायरेक्शन में ही ये लग पाएगा। यहाँ पे इस बोर्ड पे यहाँ फाइव पॉइंट का एक फाइव पॉइंट्स ड्रिल्ड हैं जो इस रिले के करस्पॉन्डिंग है, तो इसको हम यहाँ लगा सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे एक बे आउटपुट पे एक बेस लगाना है हमें, कनेक्टर बेस, जहाँ से हमें आउटपुट लेना है, तो इसको आप किसी डायरेक्शन में यहाँ पे लगा सकते हैं। सारे कंपोनेंट्स को लगाने के बाद, उनकी सोल्डरिंग करने के बाद हम एक बार टेस्ट कर लेंगे पावर सप्लाई। बोर्ड की पावर सप्लाई सही होनी चाहिए। ये हमारा कंप्लीट बोर्ड है, तो इसकी पावर सप्लाई हम ऑन करेंगे। तो इसको हम चेक कर लेंगे पावर सप्लाई मल्टीमीटर के थ्रू, यानी इस कॉमन पॉइंट को यहाँ रखेंगे हम और मल्टीमीटर 20 वोल्ट के रेंज में इनपुट की पावर सप्लाई सबसे पहले टेस्ट करेंगे। तो ये ऑलमोस्ट नाइन वोल्ट आ रहा है और आउटपुट की पावर सप्लाई हम टेस्ट करेंगे, ये फाइव वोल्ट आ रहा है। यानी ये सारे पावर सप्लाई इनपुट पे आउटपुट पे ये सही है। आउटपुट पे फाइव वोल्ट रेगुलेटेड आना चाहिए, तो फिर हमारा प्रोजेक्ट ये किट प्रॉपरली ऑपरेट होगा।